एक दिन पप्पू को अंजान नमबर से फोन आया, फोन पर लड़की थी, जो बोली, हेलो, आप कुमारे हैं, पप्पू, हाँ लेकिन आप कौन बोल रही हैं, लड़की, मैं तुमारी बीवी बोल रही हूँ, आज घर आना तो बताऊंगी, थोड़ी देर बाद पप्पू को फिर एक अनजान नमबर से फोन आया, फिर से एक लड़की ही थी, जो बोली, क्या आप शादी शुदा हैं, पप्पू, हाँ, लेकिन तुम कौन लड़की, तुमारी गर्ल फ्रेंड दो के बाज, पप्पू, सोरी बेबी, मुझे लगा मेरी बीवी है, लड़की, बीवी आज बस तुम गर आओ, फिर बताती हूँ, एक बार एक कुवारा लड़का मर गया, मा रो रोके, हे बगवान, इसने तो अभी जवानी भी नहीं देखी थी, पडोस की बाबी रोते हुए बोली, मत रो चाची, मैंने दिखा दी थी शादी के बाद पतनी कैसे बदलती है, जरा गोर कीजी, पहले साल, मैंने कहा जी खाना खा लेजिए, काफी देर से आपने कुछ नहीं खाया, दूसरे साल, जी खाना तयार है, लगा दू क्या, तीसरे साल, खाना बन चुका है, जब खाना हो बता देना, तोहते साल, खाना कर रख दिया है मैं बजार जा रही हूं खुद निकाल कर खा लेना पाच्वे साल मैं कहती हूं आज मुझसे खाना नहीं बनेगा होटल से ले आओ छेटे साल जब देखो खाना खाना और खाना अभी सुबही तो खाया था अब मुझे ही खालो चादी के बाद पती कैसे बजलते हैं जरक गोर फरमाईएगा पहले साल जानू संबल कर उधर गड़ा है दूसरे साल अरे यार देखकर उधर गड़ा है तीसरे साल दिक्ता नहीं क्या उधर गड़ा है चोटे साल अंधी है क्या गड़ा नहीं निक्ता पाचवे साल अरे उधर कहां मरने जा रही है गड़ा तो इदर है आंखों में नमी थी और विटामिन की कमी थी वावा जिससे राध पर चैटिंग की वो गल्फरेंड की ममी थी बिखारी भीक मांगने एक गर के दरवाजे पर पहुँचा दस्तक दी अंदर से एक 45 साल की महिला आई बिखारी माता जी भूके को रोटी दो महिला शरम नहीं आती हटे कटे होकर भीक मांगते हूँ दो हाथ हैं दो आख हैं पैर हैं फिर भी भीक मांगते हो बिखारी माता जी आप भी तो खुबसूरत हैं गोरी चिट्टी हैं गजब का फीगर है और आभी आपकी उमर ही क्या है आप मुंबई जाकर हिरोईन क्यो नहीं बन जाती गर पर बेखार वैटी हो महिला जरा रुक मैं अभी तुमारे लिए हलवा पूरी लाती हूँ बस कलर का फायदा उढ़ा लिया वो तो मेडिकल स्टोर पर इन लड़कियों का बस नहीं चलता वरना सरदर्द की गोले मांगते हुए भी पूछले भाई ये इसमें कोई और कलर दिखा ना लड़का फोन पे हलो तेरा लवर बोल रहा हूं मेरी चमक चलो लड़की तु चिंटू बोल रहा है क्या लड़का अरे वाँ मेरा नाम इतनी जल्दी पहचान गई लड़की तेरे पापा का नाम बंसिललाल ही है ना लड़का हां बिल्कुल सही लड़की और तेरे दादा का नाम रामलाल है लड़का अरे लगता है तू तो मेरी दीवानी हो गई है मेरी पूरी डेटेल रखने लगी है तू लड़की अब हराम जादे मैं तेरी बैर बोल रही हूं गलती से घर का नमबर लगा दिया है पुन्सार जड़क पर एक अवारा लड़का लड़की को देख कर बोला लड़का मेरे साथ चलोगी क्या लड़की कहां लड़का जहां तूं कहो लड़की अच्छा तो पुलिस टेशन चलते हैं लड़का लो बताओ अब बंदा अपनी भेंद से मुझाग भी नहीं कर सकत पतनी एक बात बतानी है लेकिन मुझे मारोगे तो नहीं पती नहीं बोलो पतनी मैं प्रेगनेंट हूँ पती यह तो अच्छी कबर है इस बात पर क्यों तुम्हें मारूँ पतनी शादी से पहले पीता जी को बताया था तो बहुत मार पड़ी थी एक बार एक आतकवादी ने बुढ़िया के गर में बंब रख दिया लोग चिलाए बुढ़िया बंब है बुढ़िया जरुमा कर बोली दख तेरी वो तो मैं जवानी में थी लड़के वाले हमको लड़की पसंद है शादी कब करनी है लड़की वाले कुछ रुख जाते हैं अभी तो लड़की पड़ रही है लड़के वाले तो हमारा लड़का कौन सा बच्चा है जो किताबे बाट देगा मंगू बिखारी बाबुजी एक रुपे का सवाल है बस एक रुपे दे दो सर्जन सिंग हट्टे कट्टे दिख रहे हो बला चंगे हो कोई काम दुन्दा करो एक रुपे क्यों मांग रहे हो मंगू विखारी बाबु जी गरीब आद में हूँ अब आपकी बैन का हाथ तो भाग नहीं सकता एक यूवक अपनी परेमिका से मिलने अकेले में उसके घर पर पहुँचा प्यार महबद की बाते चल रही थी कि अचानक नोकरानी आ गई वो यूवक तेजी से बाहर निकला ठैरा और नोकरानी को दसका नोट देते हुए बोला प्लीज किसी को बताना मत नोकरानी बोली वैसे तो इस काम के दूसरों से मैं सों रुपे लेती हूँ और तुम नए हो इसलिए दस रुपे ही रख लेती हूँ पतनी ने अम्बूलेंस बुलाने के लिए 102 पर कॉल किया उपरेटर आपको क्या समस्या है पतनी मेरे पैर केम गली कॉभी टेबल से टकरा गई है और इसके लिए अप अम्बूलेंस बुलाना चारती है पतनी नहीं, अम्बूलेंस तो मेरे पती के लिए है, उसे हसना नहीं चाहिए था एक आदमी अपने दोस्त से, इतने उदास क्यों हो आदमी पतनी से जगडा हुआ था, उसने कहा कि वो मुझसे 30 दिन तक बात नहीं करेगी दोस्त, तो फिर इतने उदास क्यों हो, तुमें तो कुछ होना चाहिए आदमी आज आखरी दिन है न, इसलिए एक बहुत मोटी योरत अपने पलंग पर सोई हुई थी ये अचानक एक आएक भुचा ला गया, और वो पलंग से नीचे गिर गई क्रीब ही उसका पती सोया हुआ था, उसकी ब्याँ खुल गई, क्या हुआ भगवान वै पर्ष पर नीचे गिरी पड़ी पतनी से बोला, बुचाल से तुम गिरी हो, ये तुमारे गिरने से बुचाल आया है छे माँ बाद भी अपनी बीवी के कबर पर रोते हुए और पंखा जोलते हुए मोलवी को देकर एक शक्स क्या उठा, या अल्ला इतनी महबद, मोलवी और जोर से गिड़गडाते हुए और पंखा जोलते हुए बोला, मरने वाली क्या गई थी, मेरी कबर की मिट्टी भने के बाद ही दूसरा निकाह करना, पता नहीं कोल कमभत दो बाल्टी पानी डाल जाता है, बस के गेट पर लटके हुए मुसाफिरों से कंड़क्टर ने कहा, भाईयो अंदर हो जाओ, इस तरह गेट पर लटकना आपकी जान के लिए खतरनाक है, लेकिन जब कोई भी अं अंदर ना हुआ, तो ट्रड़क्टर गुस्से में बोला, तुम्हें तुम्हारी पतनी की कसम अंदर हो जाओ, इतना सुनते ही, जो मुसाफिर सीटों पर बैठे थे, वो भी गेट पर आकर लटक गए, शेरों के यहाँ शादी थी, तगड़ा वाला दांस चल रहा था, डा चानक एक शेर की निगाह उस पर पड़ी, तो उसने पूछा, कि तुम शेरे की शादी में कैसे, कुत्ता नाचते हुए बोला, वाई शादी से पहले हम भी शेर हुआ करते थे, एक बार एक शादी शुदा जोड़ा, किसी के यहां मैमान बन कर आया, दोनों मिया बीवी ने बढ़ जड़ कर उनका स्वागत किया, चार-पांस दिन बाद वो चले गए, पतनी ने पती से पूछा, क्यों जी, वे तुम्हारे कौन से रिष्टेदार थे, इतना सुनते ही पती बेहोश हो गया, खोश में आने के बाद उसने कहा, मैं तो समझ रहा था, कि वे तुम्हार रिष्टेदार है, पती पतनी से बोला, आज सुबर ना मालूम किसका मुदेख कर उड़ा था, कि दिन का खाना नसीब नहीं हुआ, पतनी बोली, मेरी मानो बेडरूम में लगे आईने को हटा दो, वरना रोजाना यही शिकायत रहेगी, दो दोस्त आपस में बातचीत करते हुए, पहला दोस्त, तुम्हें कैसे पता चला, कि आने वाले पती पतनी है, या प्रेमी प्रेमी का, दूसरा दोस्त, जो चुपचाप खरीदारी करे, वो प्रेमी प्रेमी का है, और गेवल मोलतोर करते हुए जगडे, में पती पतनी, महाशाय सुबह सुबह फेस्बुक खोल कर बैठ गए, उनकी एक महिला मित्तर ने सैंडविच का फोटो अपलोड करके लिखा, आओ सब नास्ता करें, पती ने खुछ होकर कमेंट किया, बहुत बड़िया नास्ता था, मज़ा आ गया, यह कमेंट पतनी ने देख लिया, फिर क पती महाशा को नास्ता नहीं दिया, और चार गंटे बाद पतनी ने पती से पूछा, खाना बनाओ, यह आप लंच भी फेस्बुक पर ही घरोगे, बहु, माजी यह अभी तक नहीं आए, कहीं कोई लड़की का जक्कर तो नहीं आए इनका, माजी, अरे कमबत, तू तो हमेशा गलत ही सोती है, हो सकता है कि किसे ट्रक नीचे आ गया हो,